उद्योपती गौतम अडानी की कमपनी अडानी गुरूप को महराश्ट और चतिसगर में दो कोल ब्लॉक मिले हैं। कोल माइस के कमर्शल यूज के लिए हाल में हुए कोल तीन माइस की निलामी में से गुरूप ने दो माइस हासिल करने में सफलता पाई है। सरकार ने तीन कोल माइस के कमर्शल यूज की निलामी के लिए बोली मंगाई थी। सोंवार को ही इस निलामी में महराश्ट की गोनकरी कोल माइस के लिए अडानी गुरूप सबसे बड़ी बिडर बनकर उपरी। दोस्तों आईटी की खबर के मताबिक कमपनी ने इस कोल माइस के बोली के बेस प्राइस से 9.5% प्रीमियम पर बिड लगाई थी। महराश्ट की इस माइस को हासिल करने के लिए सन फ्लैग, आईरेन एन स्टील भी दोड में सामिल थी। लेकिन अडानी ग्रूप की कमपनी की बिडिंग सफल रही, इस कोल ब्लॉक में 9.8 करो टन कोईला भंडार होने का अनुमान है। इस बिडिंग प्रोसेस में अडानी ग्रूप की गंपनी 36 गर्ड नैच्रल रिसोर्स लिमिटेड में जिगाडोर कोल माइस हाजिल करने में भी सफल रही है। इस कोल माइस में अभी बहुत ही कम काम हुआ है और इसका कोल भंडार 25 करो टन होने का अनुमान है। कमर्शल यूज वाली कोल माइस के निलामी का ये दूसरा फेज चल रहा है और ये 25 मार्स को सुरू हुआ था। सोमवार को 3 कोल माइस के निलामी की गई है जबकि मंगलवार और बुदवार को 5 और कोल माइस के निलामी की जानी है। पहले फेज में सरकार ने 19 माइन्स को कमर्चल यूज की बीडिंग के लिए रखा था। इन माइन्स के हर साल 5.1 करो टन के मैक्सिमम प्रोडक्शन से सरकार को 7,000 करो रुपए टेक्स मिलने का नुमान है। तो दोस्तो दो कोल ब्लॉक मिलने से अडानी पावर को काफी ज़्य तो दोस्तो ये थे कुछ अपडेट अडानी ग्रूप को लेकर इस वीडियो में फिला लितना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में।